हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू वोचर प्लेनेट आज हम एकस्प्लेन करने वाले हैं एक मिस्ट्री थ्रीलर फिल्म को जिससे साल 2020 में रिलीज किया गया था जिसे डारेक्ट किया था जेंस डेल ने और बात करें इसकी अमडी वी रेटिंग के बारे में जो है 5.2 आउट आप 10 स मुवी के स्टार्ट होते ही हम एक कपल को देखते हैं और बंदी का नाम होता है मिया वो बहुत ही अमीर होते हैं ऐसो आराम की कोई कमी नहीं होती लेकिन मिया प्यार की भूंकी होती है जब जब वो अपनी पती के करीब आती है उसका पती उससे दूर जाने के बाहने ढूं की बहुत तारीफ करती है और उसकी तारीफ करते हुए उसके थोड़े से बाल तोड़कर अपनी पॉकिट में रख लेती है फिर कहानी आगे बढ़ती है और हम देखते हैं दरसल रुबिन एक साइंटेस्ट है जो नैने एक्सपेरिमेंट करके इंसान की जिन्दगी बदलन कर आ सके यानि बुड़ापे की तरफ नहीं उल्टा बच्पन की तरफ आ सके वो हर इंसान को जबान बनाने का सपना देख रही है इसके लिए वो सीधा इंसानों पर एक्सपेरिमेंट करना चाहती है जिसके लिए वो रशियन बंदी को गिटनैप करने का प्लान बनाती है कुछ लोग उसे गिटनैप कर लेते हैं फिर हम देखते हैं एक आदमी आग जलती ही मसीन से उसके ऊपर ठपा लगा देता है लेकिन वो हार नहीं मानती और जैसे ही गाड़ी एक मोड़ पर घुमती है वो उसका दरबाजा खोल कर कूच जाती है और भाग कर मिया के रहा हूं फिर हम देखते हैं थॉमस गाड़ी को एक सुनसान फैक्टरी के सामने रोक लेता है वो समझ जाती है थॉमस उसे हॉस्पिटल लेकर नहीं आया है थॉमस के पास बही बंदा आता है जिसने उसे पहले गिटनैप किया था और वो लड़की को पकड़ कर फैक्टरी में प्रॉबलम हो सकती है इस बात को लेकर रुबिन और थॉमस में बहस हो जाती है फिर हम देखते हैं मिया थॉमस का इंतजार कर रही होती है क्योंकि थॉमस अभी तक घर नहीं पहुंचा था जब वो काफी देर तक घर नहीं पहुंचता तब मिया उसका कंप्यूटर चे से काफी दूर है तभी थॉमस का मैसेज आता है उसमें लिखा होता है कि उसने उस रशियन लड़की को ऐस्पिकल छोड़ दिया है मिया समझ जाती है कि थॉमस जूट बोल रहा है और वो उसी लोकेशन पर निकल जाती है और गाड़ी पहुंच जाती है उसी फैक्टरी के पा महां अंदर बहुत सारी मोडर्न टेकनलोजी से लैस मशीने होती है और लैप के डिवाइस कुछ ऐसे हैं अगर कोई उसके अंदर आ जाता है तो वो रूबिन के परमीशन के बगएर बापस नहीं आ सकता फिर हम देखते हैं मिया के कमरे में अब बंदा होता है और वो उसे स सारे कपड़े उतारने का ओर्डर सुनाता है उसे धंकी दी जाती है अगर वो कपड़े नहीं उतारेगी तो उसे जान से मार दिया जाएगा मिया चुप चाप कपड़े उतारकर एक बाइड ड्रेस पहन लेती है इसके बाद वो बंदा उसके हाथ पैर बांद कर उसका जाता है वो बंदा रोबिन से बात करने के बाद थामस को उससे मिलने देता है मिया जब इसके बारे में थामस से पूछती है थामस उसे बताता है मैं अपनी मर्जी से रोबिन के साथ नहीं हूँ वो उसे बताता है कुछ साल पहले रोबिन ने एक ऐली नाम की लड़की से और एक पार्टी के दोरान जब वो नशे में था और सुबा उटकर देखता है तो उसके बैट पर एली की लास पड़ी हुई है उस बक्त रूबिन ने उसकी मदद करके उस मैट को छुपा लिया था और उसे उसका पार्टनर बनने पर मजबूर कर दिया था तब थामस कहता है मैं तुम्हें एक दिन जरूर इस कमरे से बाहर निकाल लूँगा वो मिया से कहता है कि वो कुछ भी उल्टा सीधा करने की कोशिश ना करे क्योंकि रूबिन और उसके आदमी एक सेकंड भी नहीं लगाएंगे उसकी जान लेने में फिर मिया को बरावर से कुछ आबाजें सुनाई देती है तब वो समझ जाती है मेरे अलावा कोई और भी है जो इस लैब में कैद है फिर हम देखते है उसके दरबाजे को कोई जोर जोर से ठोगने लगता है जब वो देखती है उसे पता चलता है वो रशेन लड़की है जो वो अपने कमरे से बाग कर उससे मदद मागने के लिए आती है इससे पहले मिया कुछ कर पाती वो बंदा बहां आकर उसके सरपा हमला कर देता है और उसकी जान चली जाती है थामस रूबिन से इनसान की उमर को कम करने वाली दवा के रिजल्ट के बारे में पूचता है रूबिन उसे अल्मोस्ट कम्पलीट होने का दावा करती है फिर वो रूबिन से कहता है लोगों को जबान करने वाली दवा देने से पहले बै खुद अमर क्यों नहीं बन जाती वो उसे बताती है क्योंकि उसे आज तक अपने डियाइने से मैच करने वाला किसी दूसरे इंसान का डियाइने मिला ही नहीं फिर वो कहती है मैं और लड़कियों को किटनेप करने का प्लान बना रही हूं उसकी बाद सुनकर थॉमस उसे एड़वाईज देता है कि उन लोगों को मिया को रास्ते से हटा देना चाहिए उनके काले धंदों के बारे में उसे पता चल गया है और ये काम वो खुद करेगा फिर कहानी पलटती है वो रुबिन और उसके आदमें को धोका देकर बहां से बागने की कोशिश करता है जिसमें वो खुद पकड़ा जाता है लेकिन मिया भाग कर कार में छुप जाती है फिर हम देखते हैं मिया का blood sample रूबिन के sample से match कर जाता है ये देखकर रूबिन मिया को किसी भी कीमत पर पकड़ कर लाने का order देती है कुछ देर बाद मिया पकड़ी जाती है और वो बापस उसे lab में ले आते हैं फिर हम देखते हैं रूबिन बड़े से injection से मिया की body में sperm डाल कर उसे pregnant करना चाती है ये करने के बाद उसे नीचे basement में एक secret room में बेजा जाता है यहाँ वो देखती है उसके अलावा 100 से जादा लड़कियां छोटी छोटी जेल के अंदर बंद हैं इन लड़कियों में दो बाते common हैं पहले ये सारी लड़किया मारपीट का शिकार हुई हैं और दूसरी बात सारी लड़किया pregnant हैं रूबिन का secret plan यही है कि वो बहुत सारी लड़कियों को medically pregnant कर दे और उनसे पैदा होने वाले बच्चों की बाड़ी के डियने से कुछ खास सैंपल लेकर बूरे लोगों की बाड़ी में डाल दे जिससे उनका सरी पीछे की तरफ ग्रोग करने लगे फिर हम देखते हैं मिया की मुलाकात उस लड़की से होती है जिसका नम एली होता है जिससे मरा समझकर थॉमस रूबिन को आज तक पैसे दे रहा है वो मिया को खुद बताती है उसने उस दिन सिर्फ मरने की एक्टिंग की थी जिसके लिए रूबिन ने उसे पैसों का लालच दिया था और बाद में उसे यहां बंद कर दिया लड़कियों को आपस में बात करता देख वो बंदा आता है और उन पर चिलाने लगता है जेल में बंद एक लड़की अपने दाथ में दर्ध होने की बज़े से चिला रही थी जिससे सुनकर वो बंदा जबज़ती उसका दाथ तोड़ देता है और जब वो इस दर्ध से और ज़्यादा चिलाती है तब वो स्टैपलर मशीन से उसके होटो को सील करके आगे बढ़ जाता है जब एली इस पर आवाज उठाती है तो वो बंदा आकर एली को बैल्ट से मारने लगता है जिससे उसके पेट में पल रहा बच्चा कुछ हरकते करने लगता है और रोबिन बेस्मेंट में आती है और बच्चे को डिलेबरी करने में उसकी मदद करती है जैसे ही बच्चा बाहर आता है उसे लेकर वो निकल जाती है जब वो बंदा नीचे basement में खाना देने के लिए आता है तब मिया जानमूझ कर बाल्टी में करने की जगा नीचे पिशाप कर देती है जब वो बंदा मिया को मारने के लिए आगे बढ़ता है तब मिया चुपके से चाबियां लेकर और लड़कियों की तरफ फेक देती है फिर हम देखते हैं सारी लड़कियां बाहर निकल कर उस बंदे को पीटने लगती है फिर एली अपने बच्चे को ढूंडने के लिए और उसके साथ कुछ लड़कियां उपर की तरफ भागती है फिर उसे सामने एक बड़ा सा कंटेनर दिखाई देता है जिसमें से बहुत बदबू आ रही थी जब इस कंटेनर को खोला जाता है तब उसमें हजारों बच्चों की सड़ी हुई लासें दिखाई देती है फिर वो बंदा उन सब का पीछा करते हुए उपर भागता है जहां उसकी लड़ाई थॉमस से होने लगती है वो थॉमस को मारने ही बाला होता है लेकिन मियां उसको बचा लेती है फिर रुबिन भागने की कोशिश कर रही होती है तब ही लड़कियां उसको पकड़ लेती है फिर कुछ लड़कियां उस बंदे के उपर पिशाप करती है और लोहे की रोट से पीटना शुरू कर देती है और उसकी मौत हो जाती है अब बारी आती है रूबिन की लड़कियों को खुद की तरफ बढ़ता देख रूबिन एक चाकू से उनको डराते हुए अपनी ही जान लेती है फिर हम देखते हैं बहां एंबुलेंस आ जाती है फिर आता है फिल्म का एंड सीन जब मिया बताती है इतना कुछ होने के बाद भी रूबिन के खलाफ मेडिया में एक नियूस भी नहीं आई क्योंकि उसने इतने पावरफुल लोगों को अपनी टेक्नलोजी से मद सब्सक्राइब कर लीजे मैं मिलता हूँ आप से अगले वीडियो